हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आई एंडी हिंदी टेक चैनल में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोटक महिंदरा बैंक की जिरो बैलेंस एकाउंट कोटक 811 बैंक एकाउंट का जो फिजिकल डेविट काड होता है वो कैसे आपको मंगाना है और किस परकार से आपको अपलाई करना है और किस परकार से अपने घर पे मंगाना है लेकिन इससे पहले आपको वता दे कि यदि आई एंडी हिंदी टेक को भी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और साथी नोटिफिकेसन वाले घंडी पे किलिक कर किस परकार से कोटक 811 में अपना एकाउंट किरीयेट होती है और किस परकार से हम मुभाइल बैंकिंग वगरार यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं और एक्टिवیک्ट कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको कलिक करना है 811 को टक लिका हुआ है इस पर तो चलिए हम यहाँ पर किलिक करती है, किलिक करने के बाद आपका account का सारा detail यहाँ पर सोह जाएगा, तो उसके बाद यहाँ पर ऊपर side में आप देख सकते हैं, वो यहाँ पर सोह जाएगा, तो सोह जाने के बाद यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं request physical visa international debit card just two ninety- flatter लिखा हुआ था उसे काट कर 199 पर एनम कर दिया गया है प्लस एप्लिकेबल टैक्सेज तो यहां पर जो 299 था वो 199 कर दिया गया है यानि कि 100 रुपए की डिसकाउंट आपको मिल जाएगी तो उसके बाद आपको क्या करना है कि गेट 1 नाउ पर क्लिक करना गेट 1 नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस परकार के इंडरफ़ेस आजाएंगे यहां पर आपको चार्जश वगयरा सारा कुछ देखने को मिल जाएगा आप यहां पर देख सकते हैं और आपका जो एड़रेस है वो यहाँ पर सो हो जाएगा उसके बाद लाज्ट टाइम आप जो प्रोसीड करोगे यहाँ पर प्रोसीड करने के बाद आपका का मंगा सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में आपको वताया कि किस परकार से आपको फिजिकल डेविट काड कोटक महिंद्रा वैंक की जीरो बैलेंस एकाउंट का मंगाना है तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें सेर करें और साथी चैनल को सबस्क्राइब क करना बिल्कुल भी ना भूले मिलते हैं फिर अगले वीडियो में हमें देजिए इस रसत तब तक के लिए गुडबाई